टैक्स स्लैब में बदलाव से इतनी आय वाले लोगों को मिलेगा फायदा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण 23 जुलाई 2024 को बजट पेश किया जा रहा है। इस बार के बजट से लोगों को खास उम्मीद है, खासकर मध्यम वर्गीय परिवार की नजरें बजट पर टिकी हुई है, जिससे उनका बजट बिगड़ेगा या फिर संभलेगा। हालाँकि इस बार बजट को लेकर नई घोषणा मिल सकती है, जिससे अधिक आय वाले लोगों को बड़ी राहत मिल सकती है, जिसमें खासकर 10 लाख रुपए से अधिक कमाने वाले लोग शामिल हैं। मौजूदा समय में 10 लाख से अधिक कमाने वाले लोगों को 30 फीसदी टैक्स का भुगतान करना पड़ता है। नए प्रस्ताव में ऐसे लोगों के लिए नई राहत जोड़ी गई है। यदि आपकी सैलरी वार्षिक आय एक लाख रुपए से कम है तो सरकार से आपको तीन हजार रुपए मासिक मिलेगा। यह राशि सरकार द्वारा दी जाएगी। अब यह है नई दर। इस बार सालाना तीन लाख रुपए तक की आय वाले लोगों के लिए शून्य दर रखी गई है। ऐसे लोग जिनकी आय तीन लाख रुपए से लेकर सात लाख रुपए तक है, उन्हें पाँच फीसदी टैक्स के दायरे में रखा गया है। यदि आपकी आय सात लाख रुपए से दस लाख रुपए तक है तो आपको दस फीसदी टैक्स का भुगतान करना पड़ेगा। यदि आपकी सालाना आय दस लाख रुपए से लेकर बारह लाख रुपए तक है तो आपको पंद्रह फीसदी टैक्स का भुगतान करना पड़ेगा। नहीं देना होगा अधिक टैक्स। वर्तमान में 10 लाख या इससे अधिक आय वाले लोगों पर 30 फीसदी का टैक्स लगाया जाता है, जो सरकार के खाते में जमा होता है। हालाँकि टैक्स स्लैब में नए प्रस्ताव के मुताबिक 18 लाख रुपए तक की आय वाले लोगों को इसमें शामिल करने की बात कही गई है, जिससे लोगों को 30 फीसदी टैक्स का भुगतान ना करना पड़े। क्यों दिया गया है टैक्स में बदलाव का प्रस्ताव? आपको बता दें कि लागत मुद्रास्फीति सूचकांक साल 2012 से 2013 में 200 था, जो कि 2024 से 2025 के लिए बढ़कर तीन तक पहुँच गया है। इन आंकड़ों में अंतर के लिए प्रमुख रूप से बढ़ती महँगाई भी जिम्मेदार है। टैक्स दर 2023 से 2024 में अंतर।